तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Round neck design के ऊपर। और उसके पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को पहले सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों। तो यहाँ पे देखिए, मैंने बुकरम ली हुई है, सिंपल बुकरम है, आप पेस्टिंग बुकरम, पेस्टिंग पेपर कुछ भी ले सकते हो। तो इसकी जो चौड़ाई ली है मैंने वो पाँच इंच ली है डबल करके, और इसकी जो मैंने नीचे को लंबाई ली है वो साढ़े नौ इंच है। आप अपने अकॉर्डिंग जितने आप बड़े गले पहनते हो उस अकॉर्डिंग अपने बुकरम की लंबाई ले लीजिएगा। यहाँ पे आपने ब्रॉडनेस रखनी है अपनी, जितने आप बड़े गले पहनते हो, चौड़े गले ऊपर को पहनते हो, उस हिसाब से आपने यहाँ पे मार्किंग करनी है। मैंने यहाँ पे पौने तीन इंच पे मार्किंग की है, यानी कि 2.75 इंच। तो इसकी नीचे को जो डीपनेस मैं रखूँगी उसका एक बार ध्यान दीजिए। यहाँ पे मैं आठ इंच रख रही हूँ क्योंकि आधा इंच मेरा ऊपर की साइड लूप्स आएंगे और साढ़े सात इंच मेरा ये Neck design रेडी रह जाएगा। तो अगर आप छोटे गले पहनते हो तो आपने सेवन इंच कट कर लेना है, साढ़े छः इंच आपका गला रेडी होगा। अगर आप सात इंच पहनते हो तो साढ़े सात इंच पे cutting कीजिएगा, इस बात का ध्यान रखिए। तो अभी यहाँ से भी मैं पौने तीन इंच पे एक मार्क लगा लूँगी। अगर आप छोटे गले पहनते हो तो ढाई इंच पे अपनी ब्रॉडनेस का निशान लगाना है। तो इस तरह से हमने एक बॉक्स बना लेना है और इसको हमने राउंड शेप देनी है। यहाँ पे इस तरह से प्रॉपर राउंड शेप आपने देनी है बिल्कुल अच्छे से। तो अभी बाहर की तरफ से मैंने एक एक इंच एक्स्ट्रा रख लेना है, एक एक इंच पे मार्किंग कीजिएगा, पौने एक इंच भी कर सकते हो आप, आप आधा इंच भी ले सकते हो इसको, इसमें कोई इशू नहीं है। तो यहाँ पे थोड़ी थोड़ी जगह पे डिफरेंस के साथ हमने निशान लगाए हैं और यहाँ पे मार्किंग मैंने कर दी है राउंड नेक की। तो इसी मार्किंग के ऊपर अब हमें cutting करनी है। बिल्कुल प्रॉपर आपका ये राउंड नेक होना चाहिए। ये देखिए फ्रेंड्स, और इसको हम साइड में रख देंगे। तो ये हमारे पास राउंड नेक की शेप कट चुकी है। अब इसको हम फैब्रिक के ऊपर रखेंगे जिसके ऊपर हमने इसको लगाना है। तो देखिए फैब्रिक की ये उल्टी साइड है, रॉन्ग साइड हमने इसको रखा है, ये सीधी साइड है फैब्रिक की। तो इस तरह से अपने नेक को सेट करना है अच्छे से, बिल्कुल सेंटर में आपने इसको रखना है अच्छे से और दोनों साइड मार्किंग कर लेनी है। देखिए साढ़े पाँच इंच के अप्रॉक्स मेरा गला रेडी रहेगा। तो बिल्कुल यहाँ यहाँ पे आपने मार्किंग कर लेनी है, इससे आपको अपनी ब्रॉडनेस का निशान पता चलता रहेगा। तो यहाँ पे मैंने इसको अटैच कर लेना है बड़े बखे के साथ। ये देखिए मैंने सिलाई लगा ली है, इसमें लगाने की मुझे ज़रूरत नहीं है आपको दिखाने की। तो यहाँ पे इसको पूरे कपड़े को फोल्ड कर देना है। ये भी हम कच्चे की सिलाई के साथ ही करेंगे, बड़े बखे के साथ ही आपने इसको लगाना है सिलाई को। बाद में हम इस सिलाई को रिमूव करेंगे। तो ये देखिए गाइस, इस तरह से ये हमारी सिलाई लग जाएगी। अब एक्स्ट्रा जो फैब्रिक है उसको मैं ट्रिम कर दूंगी, यहाँ पे कट कर दूंगी इस तरह से। और अगर आपकी पेस्टिंग बुकरम है तो सिंपल प्रेस के साथ चिपक जाएगी वो। तो अब इसके सेंटर में हमने छोटा सा कट लगाना है ताकि हमें पता चलता रहे कि हमारा सेंटर कहाँ पे है। तो अभी बिल्कुल इसके बुकरम के पास पास आपने सिलाई लगानी है क्योंकि मुझे इसके ऊपर लूप्स अटैच करने हैं दूसरी साइड और मुझे इसका पता चलता रहेगा। तो यहाँ पे अगर आपको धागा नहीं दिख रहा है तो धागे के ऊपर आपने चौक के साथ मार्किंग करनी है। ये चीज़ आपको दिखनी चाहिए कि आपने कहाँ पे अपने लूप्स अटैच करने हैं। ये देखिए इस तरह से बुकरम के बिल्कुल पास पास हमने सिलाई लगा के उसके ऊपर चौक के साथ मार्क लगा लिया है। तो अभी मैंने कुछ लूप्स रेडी किए हैं। डोरी लूप पहले रेडी की थी और यहाँ पे ढाई इंच का मैंने एक लूप्स कट किया है। डोरी आपको कैसे बनाते हैं वो मैं आपको लिंक दे दूँगी उस वीडियो का कि किस तरह से हमने डोरी बनानी है, पतली डोरी कैसे बनाते हैं। तो यहाँ पे देखिए इन दो लूप्स आपने लेने हैं, इस तरह से इसको रखना है और बिल्कुल कपड़े के ऊपर आधा इंच का ऊपर से मार्जिन छोड़ दीजिएगा क्योंकि वो हमारा तीरे की सिलाई में दब जाएगा नेक। तो अभी या तो पहले लूप्स रेडी कर लीजिए सिलाई लगा के, या फिर ऐसे ही डायरेक्ट लगा दीजिए जैसे कि मैं लगा रही हूँ इस तरह से करते हुए, या फिर पहले आपने लूप्स रेडी कर लेने हैं। अगर आप बिगनर्स हो तो लूप्स रेडी कर लीजिएगा, वरना आपकी सिलाई थोड़ी सी ख़राब हो सकती है। तो ये देखिए इसी तरह से हमने बिल्कुल दो तीन पॉइंट का डिफरेंस छोड़ते हुए दो तीन पॉइंट का फासला छोड़ना है सारे लूप्स में अच्छे से आपने, और यहाँ पे अपने लूप्स अटैच कर देने हैं नेक के ऊपर। और दोस्तों आप हमें Instagram page पे भी फॉलो कर सकते हो, वहाँ पर भी मैं अपने डिज़ाइंस की अच्छी अच्छी पिक्स और videos डालती रहती हूँ। उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। और यहाँ पे देखिए राउंड नेक किस तरह से परफेक्टली कट करना है उसका लिंक भी मैं आपको उसकी वीडियो का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। और डोरी कैसे बनाते हैं उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप ज़रूर चेक कीजिएगा। तो अभी जो फालतू फैब्रिक है पीछे की तरफ उसको हमने ध्यान से कट कर लेना है। ध्यान से कट करना है, आपका गला नीचे वाला फैब्रिक नहीं कटना चाहिए। तो अभी हमें इसको साइड में रख देना है। अब यहाँ पे कुर्ती लेनी है जिसके ऊपर इसको अटैच करना है। तो कुर्ती के सेंटर में भी मैंने एक छोटा सा कट लगाया हुआ है और इसको सीधी साइड ही, कुर्ती की सीधी साइड आपने रखना है। और इस तरह से बड़े बखे के साथ पहले सेंटर में सिलाई लगा लीजिए या फिर अपने नेक को यहाँ पे पिनअप कर लीजिए, क्योंकि आपका नेक इधर उधर नहीं हिले जुलेगा इसके साथ। अगर आप सिलाई लगाते हो बड़े बखे के साथ तो आपका जो नेक है बिल्कुल परफेक्ट लगता है। तो अभी यहाँ पे इसको सेट करते हुए बिल्कुल वहीं पे सिलाई आपने लगानी है जहाँ पे हमने अपने लूप्स अटैच किए थे, लूप्स की सिलाई लगाई थी अटैच करते वक्त, उसी के ऊपर हमें यहाँ पे सिलाई लगानी है बिल्कुल बुकरम के पास पास। ये देखिए गाइस, और ये Neck design बहुत ही कम समय में बनता है और बहुत ही अच्छा लगता है पहना हुआ, बहुत ही सिंपल सा Neck design है। उम्मीद करती हूँ कि ये Neck design आपको ज़रूर पसंद आएगा और आप हमारी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करोगे। तो ये देखिए गाइस, बिल्कुल बुकरम के पास पास हमने किनारे की सिलाई लगा ली है। तो अंदर से आधा इंच कपड़ा छोड़ते हुए हमने पूरा कपड़ा अंदर से ट्रिम कर देना है, जैसे हम नॉर्मल नेक में करते हैं। तो अभी यहाँ पे छोटे छोटे कट लगाने हैं हमने इस तरह से। ये देखिए अब इसको हमने पलट लेना है दूसरी तरफ। ये लूप्स हमारे देखिए अंडरग्राउंड हो जाएंगे और लूप्स बाहर की तरफ आ जाएंगे इस तरह से। ये पूरे लूप्स अंडरग्राउंड हो चुके हैं और बहुत ही ज़्यादा फिनिशिंग से ये हमारा Neck design बना है। तो यहाँ पे अभी बड़े बखे के साथ सबसे पहले आपने सिलाई लगानी है।
ये देखिए, अपने नेक को सेट करते हुए अच्छे से या फिर इसके ऊपर एक बार प्रेस कर लीजिए, प्रेस कर सकते हो या फिर बड़े बखे के साथ सिलाई लगा लीजिए। अगर आप बिगनर्स हो तो सिलाई लगाना बेटर समझिएगा। ये देखिए, और पीछे से अब हमें इसकी तुरपाई कर लेनी है और बिल्कुल अभी हमने बिल्कुल पास-पास किनारे की सिलाई लगानी है लूप्स के ऊपर। बिल्कुल ध्यान से आपने ये सिलाई लगानी है, फिनिशिंग की सिलाई होनी चाहिए, इस सिलाई को हम रिमूव नहीं करेंगे। और यहाँ पे छोटा बखिया कर लीजिएगा, अपनी सिलाई का छोटी चाल कर लीजिएगा। तो ये देखिए गाइस, Neck design हमारा बनके बिल्कुल रेडी है। अब पीछे से हम तुरपाई कर लेंगे अपने नेक में और इस तरह से ये हमारा बहुत ही कम समय में ब्यूटीफुल सा Neck design बन के रेडी है। अगर आप मैचिंग के फैब्रिक से अपने लूप्स बनाना चाहते हो तो उसमें भी बना सकते हो। अगर आपके, आपके सूट में कंट्रास्ट है तो उस कंट्रास्ट से आप अपने लूप्स बना सकते हो।
तो
वीडियो कैसी लगी दोस्तों हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ये जो बड़े बखे की सिलाई है इसको मैं रिमूव कर दूंगी। तो Neck design हमारा बनके बिल्कुल रेडी है। कितनी फिनिशिंग से हमने ब्यूटीफुल सा Neck design बनाया है। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल आइकन पे ज़रूर प्रेस करें ताकि मैं फ्यूचर में कोई भी नई वीडियो डालूँ उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो मैं चलती हूँ, bye bye friends, thanks for watching this video.